Hello guys, welcome back to our YouTube channel. आज हम बात करेंगे कि हम अपने बच्चों को अल्फ़ाबेट्स लिखना कैसे सिखा सकते हैं। अल्फ़ाबेट्स सिखाने से पहले बहुत ज़रूरी है कि बच्चे का पेंसिल पर होल्ड बहुत अच्छी तरह हो, क्योंकि अगर बच्चे का पेंसिल पर होल्ड अच्छा नहीं होगा तो बच्चा लिखना नहीं सीख सकता। बच्चे को अल्फ़ाबेट लिखना सिखाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि बच्चे को slanting line, standing line, sleeping line and curve अच्छी तरह बनाना आता हो। अगर बच्चे को स्लैंटिंग, स्लीपिंग, स्टैंडिंग लाइन अच्छी तरह ड्रॉ करनी आती है तो बच्चे को आप अल्फ़ाबेट स्टार्ट करवाइए। अल्फ़ाबेट्स को आप सीक्वेंस वाइज ना सिखाकर अल्फ़ाबेट्स को आप पहले इजी लेटर्स के साथ स्टार्ट करिए जो कि स्टैंडिंग लाइंस और स्लीपिंग लाइन से रिलेटेड हो। बच्चे को अल्फ़ाबेट सिखाने के लिए सबसे पहले जरूरी है कि जो लेटर्स इजी हो, जो स्टैंडिंग और स्लीपिंग से रिलेटेड हो, पहले वही इंट्रोड्यूस करवाए जाए। जैसे first is L. L is very easy, standing and sleeping, बच्चा इसको इजीली सीख जाएगा। जैसे हमने एल को एल पहले सिखा सकते हैं, फिर हम उसको आई सिखा सकते हैं, टी सिखा सकते हैं बच्चे को, ई सिखा सकते हैं, एफ सिखा सकते हैं, क्योंकि ये इजी लेटर होते हैं स्टैंडिंग और स्लीपिंग से रिलेटेड। नेक्स्ट is बच्चे को आप सिखा सकते हो H, standing, two standing line and middle side sleeping line. इस तरह ये लेटर्स आपको पहले सिखाने चाहिए। नेक्स्ट इज पार्ट टू में आप वो लेटर स्टार्ट करो जो स्टैंडिंग लाइन और स्लैंटिंग लाइन से रिलेटेड हो, like K, standing and slanting, A, slanting line and sleeping line. Next is N, M and V, V also, W, X, Y also and Z. इस तरह सेकंड टाइम पार्ट टू में आप ये वाले लेटर्स बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाएं। लास्ट में आप बच्चों को कर्व से रिलेटेड लेटर इंट्रोड्यूस करवाएं। जैसे हमारे पास है B, standing line, small curve, again small curve, C, D, next is J, G, small curve, standing and like this, G. Next is O, P, Q, S, U, yes. तो ये वाली ट्रिक्स अगर आप यूज करोगे अपने बच्चे को अल्फ़ाबेट सिखाने के लिए, तो मेरा मानना है कि आपका बच्चा लेटर्स को बहुत अच्छी तरह लिखना भी सीख जाएगा और उनको पहचान भी बहुत अच्छे से हो जाएगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।